आपको लौकी दो प्याजा बनाना बताते हैं यह देखिए आज हम आपको लौकी दो प्याजा बनाना बताते हैं यह हल्दी है धुरदानिया है यह देखिए सबसे पहले लौकी को इसे काट लेना है आलू को भी ऐसे थोड़े बड़े पीस और प्यास को चार तुकड़ा कर लेना है दो प्याज लेना है उसके चार तुख्डे और हर मेंच को यह कड़ा करके लंबकस काट लेना है टमाटर की भी बड़े चार तुख्डे करना है थोड़ा सधन्या और अध्रकलसन का पेस्ट आई यह देखिए कूकर में बनाना है कूकर गरम हो गया है इसमें थोड़ा सा तेल डाले तेल जब गरम हो जाएगा तो इसमें अधरक लस्थन थोड़ा डाल दिजे तेल गरम हो गया है इसमें अधरक लस्थन डाले अद्रा कलस्ण के बदी बादि के रामाला दाल नहाँ नद्रा के बद्रा है आर है जब जाद मुझे था हो लाँ जब जा बदोलो हा घा ठालो लाँ याँ गालुप कि नो कि अधा डाल डेना है इसमें अधी अधी है और ये सारे मसाले ये जो मसाले हैं ये ये सब भी डाल देना है इसको चलाल लेना है एक तोड़ा साइब भूज लेजिए तोड़ा से चलालके भूज लेजिए तुमाचर डाल दिए, तोली की हल्डी, तोली की हल्डी, तोना नमस, और इसके कला दिए, अब इसको अच्छे से बोजाने देजिए अबस इसको शुकर कड़कन लगाके दो सीटी बजा लेगे हल्का धीमियाच में एक तीपी और थोड़ा सतेज करके बस जल्दी से दो सीटी बजाके यह हो जाएगी पटाफट आपकी लौपी की सब्जी तयार कि अग्डम आसान बनाईए और देखिए इसको लोने दुजिए आप फुकर का डट्पन लगा जाएगे इसको सीम में हलके सीटी हो जाएगी उसके बाद प्यास कई घुद पानी निकलके यह हो जाएगा लौकी और प्यास में पानी होता है उसके यह दल जाएगी हलके में हो इसको एक सीटी बजा लेना है और इसके वाएगे दो सीटी एक सीटी आ गई एक सीटी और धीमे में थोड़े सी एक सीटी लेगे इसको बंद कर देगा है कि दो सीटी होगे है अब इसको थोड़ा सा पानी इसका सुखा लो इसका पानी थोड़ा सा पानी सुखा लेना है और उसके बार इसको सबजी तयार यह देखें लॉके की शांदार सबजी तयार एक दम दस मिनिट में आपके यह सारी सबजी खाने में दम मज़ेदार बनाईए जरूर और बताईए यह देखें मज़ेदार स्वादिस्ट लॉकी की सबजी तयार आप बनाईए जरूर और एक बार जरूर बनाईए और खा के बताईए कैसी लगी थैंक यू